नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सुशील पुनिया और आप देखना शुरू कर चुके हैं JINU GROUPSSERVICES। देश दुनिया में चल रही किसानों के लिए अनेकों योजनाओं की जानकारी पाने के लिए हमारी इस वीडियो को अभी लाइक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, ताकि हम आपको अनेकों योजनाओं की जानकारी समय पर उपलब्ध करवा सकें। आप हमें इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, टाइप करें at the rate JINU groups, वहां भी हम आप अपनी आने वाली हर एक वीडियो की अच्छी अच्छी पिक्स डालते रहते हैं। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं।
दोस्तों, आज मैं आपको चौंका देने वाली एक नई योजना के बारे में बताऊंगा। आज मैं आपको Home Loan की सुविधा ईमित्रा पर शुरू किए जाने के बारे में पूरी जानकारी दूंगा। आज मैं आपको बताऊंगा कि आप किस तरह से ईमित्रा पर Home Loan के लिए अप्लाई करके सिर्फ 48 घंटे में Home Loan की राशि अपने खाते में ले सकते हैं। इसके लिए आप मेरी वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखें। इस वीडियो को लाइक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लें। आज मैं आपको ईमित्रा पर सरकार द्वारा शुरू Home Loan के लिए आवेदन करने की योजना की पूरी जानकारी दूंगा। ईमित्रा के पोर्टल पर Home Loan और अन्य सभी Loan के लिए आवेदन करने की सर्विस है अब, अब है शुरू कर दी गई है। इस योजना का मकसद आम आदमी को सुविधाजनक आर्थिक सहायता प्रदान करना है। आम आदमी अक्सर Loan के लिए बैंकों के चक्कर काटता रहता है, जिसमें 80% लोगों को बैंक Loan प्रोवाइड नहीं करवाता है। जिससे करवाता है उनसे बिचौलिए यानी कि एजेंट अपना कमीशन भी लेते हैं, जिससे आम आदमी को काफ़ी परेशानियों का सामना करना पड़ता है और साथ ही काफ़ी समय भी बर्बाद होता है। इन सब परेशानियों से बचने के लिए सरकार ने Loan उपलब्ध करवाने की सर्विस अब ईमित्रा पर प्रारंभ कर दी है, ताकि आवेदन का पूरा पैसा उसे मिल सके। इस वीडियो में मैं आपको सिर्फ Home Loan के लिए अप्लाई करने के बारे में बताऊंगा। बाकी सभी Loan आवेदन के बारे में मैं अपनी अगली वीडियो में जानकारी दूंगा। Home Loan के लिए आप ईमित्रा पर जाकर आपका नाम और मोबाइल नंबर रजिस्टर करवाएं। रजिस्टर के टाइम आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा, जिसे आप ईमित्रा क्योस्क को दर्ज करवाकर अपना अकाउंट वेरीफाई करवा लें। ईमित्रा क्योस्क आपको एक फॉर्म और चेक लिस्ट का प्रिंट निकाल कर देगा। उस फॉर्म को सही सही भरने के लिए आपके दिए गए मोबाइल नंबर पर ग्राहक सेवा अधिकारी आपसे संपर्क करेगा। ग्राहक सेवा अधिकारी के बताए अनुसार ही आपको फॉर्म पूरा भरना है और चेक लिस्ट व सेवा अधिकारी द्वारा बताए गए सभी जरूरी डॉक्यूमेंट लेकर उसी ईमित्र क्योस्क पर जमा करवाना है। ईमित्र क्योस्क आपके सभी डॉक्यूमेंट और फॉर्म इस सर्विस के पोर्टल पर अपलोड कर देगा। सफलतापूर्वक अपलोडिंग के बाद ये सर्विस प्रोवाइडर आपके डॉक्यूमेंट वेरीफाई कर Home Loan की प्रोसेसिंग को आगे बढ़ाएगा और दो से तीन दिन में ही संबंधित बैंक से आपका Loan पास करवा देगा। दोस्तों, इस प्रकार सरकार ने इस नई योजना को लागू किया है। Loan वेवर की ये सर्विस बहुत ही अच्छी सर्विस है जो अब ईमित्रा पर शुरू कर दी गई है। हाँ दोस्तों, मैं ये भी आपको बताना भूल गया कि ईमित्रा की सर्विस यानी राजस्थान में ही ये जो सर्विस है वो चालू की गई है। हाल ही में सिर्फ राजस्थान के ईमित्रा पोर्टल पर यह सर्विस है वो उपलब्ध है। अधिक जानकारी आप अपने नज़दीकी ईमित्र पर जाकर भी ले सकते हैं। दोस्तों, आज की बस यही Home Loan के बारे में सबसे बड़ी अपडेट थी। अब आपको किसी भी बैंक के चक्कर लगाने की ज़रूरत नहीं है, किसी बिचौलिए को Home Loan के लिए पैसे देने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है दोस्तों, अब आप डायरेक्ट ईमित्रा पर जाइए, ईमित्रा पर जा कर के अपना रजिस्ट्रेशन करवाइए। आप अपने नाम का फॉर्म और चेक लिस्ट, चेक लिस्ट मतलब उसमें लिखा होता है कि ये ये चीज़ें इसमें लगानी है, ये ये डॉक्यूमेंट ये लगाने हैं, उसे चेक लिस्ट बोलते हैं। वो चेक लिस्ट और फॉर्म लेकर के आप उसे आराम से घर बैठ के भरिए। और भरने की आपको वो भी ज़रूरत नहीं है। मैं आपको ये बता दूँ, जैसे आप मोबाइल नंबर दोगे तो संबंधित अधिकारी उस पोर्टल का मतलब Home Loan से संबंधित अधिकारी, उस पोर्टल से संबंधित अधिकारी आपसे संपर्क करेंगे, वो आपको बताएंगे कि आपको किन किन स्टेप्स को फॉलो करना है, मतलब कौन-कौन से फॉर्म के कॉलम है वो किस तरह से भरने हैं। उनके बताए अनुसार आप वो पूरा फॉर्म भर दीजिएगा। उससे फॉर्म भरने के बाद आपको उसी ईमित्रा के पास वापस जाना है, ठीक है, और वो फॉर्म और जो उस अधिकारी ने जो डॉक्यूमेंट बताए हैं वो उनको ईमित्रा वाले को प्रोवाइड करवाने हैं। ठीक है, जैसे ही आप वो डॉक्यूमेंट और फॉर्म अप्लाई कर अप, अप, उन्हें प्रोवाइड करवाओगे तो वो अपने पोर्टल पर उस Home Loan के लिए अप्लाई कर देगा और दो से तीन दिन के अंदर ही आपके डॉक्यूमेंट प्रोसेसिंग की प्रोसेस पूरा कंप्लीट होने के बाद आपको Loan है वो प्रोवाइड करवा दिया जाएगा। ठीक है दोस्तों, और इससे सबसे बड़ी बात ये है कि बैंक के चक्कर नहीं लगाने पड़ेंगे, बैंक वालों के नखरे नहीं सहने पड़ेंगे। तीसरा मतलब जो बिचौलिए हैं उनको कुछ देना नहीं पड़ेगा, मतलब रिश्वत नहीं देनी पड़ेगी। ठीक है दोस्तों, आज के लिए बस यही अपडेट थी। मिलते हैं अगली नई अपडेट, नई योजना, नई न्यूज़ के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।